अपने दर्शकों को बता दे कि संसत उद्गाटन पर अर्विन केजरीवाल ने मोधी सरकार पर एक पड़ा निशाना साधा है ट्वीट करकर लिखा है कि प्रभू श्री राम मंदिर केशला नियास पर मोधी जी ने ततकालीन राष्टरपती श्री रामनात कोविंद जी को नहीं बुलाया अब नाय संसत भवन केशला नियास पर भी मोधी जी ने श्री रामनात कोविंद जी को नहीं बुलाया अब नाई संसर्भवन के उद्गाटन को भी मौजूदा राश्ट्रपती श्रीबती द्रॉपदी मुर्मू के हाथों से नहीं करवा रहे अर्विन केजरीवाल शर्टवार से मिलने मुंबई पहुँचे हुएं कुछ कह रहे हैं सुन लेते हुएं 2015 में जब हमारी सरकार बनी थी तो 23 मई 2015 को एक सिंपल सा नोटिफिकेशन जारी करके केंद्र सरकार ने दिल्ली सरकार की सर्विसिस की अधिकारियों के उपर कंट्रोल करने की सारी पावर छीन ली 2015 से लेके 23 मई 2015 अब मई 2023 हो गया आठ साल से हम लोग कोट कचेरी के चक्कर दिल्ली के लोग काड़ रहे थे आठ साल के बाद सुप्रीम कोट ने 5-0 समविधान पीठ ने कंस्टिटूशन बेंच ने 5-0 से पूरा का पूरा ओर्डर दिल्ली के लोगों के हक में लिया कि दिल्ली के लोग जो सरकार चुनते हैं उस सरकार को काम करने का पूरा अधिकार होना चाहिए अगर वो काम नहीं कर सकती तो दिल्ली के लोगों को चुनाव करने की सरकार चुनने की क्या फाइदा पूरा हमारे हक में आया लेकिन जो लड़ाई आठ साल में हमने जीती 11 मई को ओडर आया 19 मई को आठ दिन के अंदर इन्होंने ओडिनेस लाके उसको ख़दम कर दिया सारी पावर वापस उन्होंने कहा कि केंदर सरकार के पास ये पास सारी पावर होगी तो जाभी आधी एकस्प्लें किया कि अब ये बिल के रूप में आएगा पारलेम्टface में तो हम पूरे देश में एक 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 पार्टी के पास अनुसे निवेदन कर रए हैं कि डिली के NCP का पूरी पार्टी का शरत्पवार साब का खास तोर से तहे दिल से शुक्रियादा करता हूं कि उन्होंने पूरा समर्थन देने की हमें आश्वासन दिया है कि जब ये बिल राज्यसभा में आएगा तो राज्यसभा में इस बिल को पास नहीं होने देंगे जैसा भी प्रफल पटेल साब ने बताया कि राज्यसभा के अंदर किसी भी पार्टी का स्पष्ट वहुमत नहीं है तो अगर नौन बीजेपी सारी पार्टी होती हैं तो ये बिल गिर सकता है पहली चीज़ ये कि ये दिल्ली की लडाई नहीं है दिल्ली के लोगों के साथ जो हो रहा है ये पूरे फेडरल स्ट्रक्चर की लडाई है जिस तरह से पूरे देश के अंदर किसी भी राज्य में अगर वहां के लोग नौन बीजेपी पार्टी को वोट दे के उसकी सरकार बनाते हैं तो भारती जनता पार्टी की केंदर सरकार उनके साथ तीन बरताव करती है पहला या तो उनके विधायकों को खरीद के उनकी सरकार गिरा देती है और बीजेपी की सरकार बना लेती है दूसरा या फिर E.D. और C.B.I. को भेज के उनके विधायकों को ड़ा के धंका के पार्टी को तोड़ के सरकार को तोड़ के उनकी सरकार गिरा देती है और अपनी B.J.P. की सरकार बना लेती है और तीसरा अगर ना बिकें ना तूटें तो फिर अध्यादेश लाके ओर्टिन उनने कुछ महीने पहले देखा कि हाँ पर किस तरह से जनता के दौरा चुनी गई सरकार को किस तरह से E.D. के दौरा C.B. के दौरा पैसो के दौरा तोड़ के MLS को तोड़ के और पूरी सरकार को बिरा दिया गया यह देश के लिए अच्छी परिस्तिती नहीं है कि अगर के लोगों के पास जा रहे हैं लोगों को जोड़ रहे हैं लोग पूछने हैं यह विपक्ष की एकता है क्या यह पक्ष और विपक्ष की बात नहीं है यह देश की बात है देश भक्तों की बात है देश जितने इस देश के अंदर देश को चाहने वाले लोग हैं जितने इस से चुनियोई सरकारों को तोड़ के खरीद के अध्यादेश जारी करके काम ना करने लिया जाए तो मैं फिर से तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं श्रदपवार साब का ठीर आपने हमें और श्रदपवार साब देश के आज मैं समझता हूं कि कि अध्यादा चाहता हूं कि आपका तो सहयोग मिले गई लेकिन आप सारी पार्टियों से बात करके उनको सबको भी इस बिल के खिलाफ हिकठा करेंगे और मैं समझता हूं कि अगर यह राज्यसभा में बिल गिर जाता है बीजेपी पास नहीं करवा पाती है तो यह आप इसक को यह रहे हैं कि ओर यह नहीं आ रहे है तो दिली के मुक्ि मंतरी अर्विन खेजरिवाल को आपने सुना और अप पंजाब के मुक्षी मंतरी भगवंत मान सुन रहे हैं तो दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं वो हर राजनेतिक दल के पास जा रहे हैं कि किंद्र सरकार जो अध्यादेश लेकर आया है उस अध्यादेश पर जब वो संसद में वो बिल लाया जाए तो आप उसका विरोध कीजिए और यह तस्वीरे आप देखें जब शरत पवार से मिलने के लिए दिली के मुख्यमंत्री अर्विन के जरिवाल पहुंचे हैं उनके साथ संजय सिंग, रागव चड़ा, भगवंतमान और आतीशी दिखाई दे रही हैं तो अपने पूरे लॉल अशकर के साथ दिली के मुख् सेक्रेटरी का ट्रांसफर किया था, जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया तो उसके अगले दिनी और 19 मई को किंद सरकारने अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया था और अब इसी फैसले को जिसे कहा जाए कि समर्थन जुटा आने के लिए अर दफ ठाकरे से भी मुलाकात करने के लिए 24 मई को दिली के मुख्यमंत्री पहुंचे थे तो ये पूरा वो घटना करम जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया कि जो सर्वेसिस का अधिकार है वो दिली सरकार को है, LG को नहीं, उसके बाद किंद्र सरकार ने इसको लाकर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को पलट दिया